ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कोरोना के मरीज और मरने वालों की तादाद घटती जा रही है। अवाम में भी अब कोरोना कुछ ज़्यादा मायने नहीं रखता, ऐसा शायद अवाम के बर्ताव से समझा जा सकता है। पिछले छः महीनों को हम कोरोना दौर ही कह सकते हैं। अब तो बाजार भी मुकम्मल शुरू है, कारोबार भी अब संभलने की कोशिश कर रहे हैं। बेलगाम स्मार्ट सिटी के कामों से अवाम को काफ़ी दिक्कत उठानी पड़ रही है। सड़कों को खूबसूरत तो बना जा रहा है, पर अक्सर जगहों पर सीमेंट की सड़कों को बनाने के काम से रास्तों को बंद किया गया। खासकर मरीजों को एम्बुलेंस के जरिए ले जाना भी मुश्किल होता दिखाई दे रहा है। अब तो यूं समझ ली कि मरीज ही अपनी जान का इम्तिहान देना पड़ रहा है। मोटरसाइकिल स्कूटर सवारियों के लिए गोया मुख्तलिफ गली मोहल्ले से होकर शहर का तवाफ़ करने की नौबत आन पड़ी है और इससे भी बढ़कर जगह जगह पर पुलिस और कारपोरेशन आमिला मास्क ना पहनने वालों को जुर्माने की रसीद काट रहे हैं। सवाल यह उठता है कि जब पिछले कई दिनों से बाजारों में बिना मास्क के भीड़ घूम फिर रही थी तब तो किसी को मास्क की अहमियत का पता नहीं था, पर अब जब कोरोना मरीजों की तादाद भी घट चुकी है और मरने वालों की भी तादाद न के बराबर है, तो अब इसकी क्या इतनी ज़रूरत महसूस की जा रही है? तकरीबन हर एक को जुर्माने की रसीद दी जा रही है। क्या वाकई सेहत महकमा और मुकदम जिस कदर हर सड़क के किनारे खड़े होकर लाखों का जुर्माना वसूल कर रहे हैं, क्या ये सिर्फ कोरोना की रोकथाम के लिए है या महज जुर्माना वसूल कर हुकूमत की तिजोरी भरने के लिए? और अगर वाकई ये कोरोना के मद्देनज़र और मरीजों की तादाद न बढ़े या फिर मास्क ना पहनने से बीमारी बढ़ सकती है, अगर इसी की फिक्र से जुर्माना लगाया जा रहा है तो फिर जुर्माने के साथ एक मास्क क्यों नहीं दिया जा रहा? भले आप सौ की जगह डेढ़ सौ रुपया जुर्माना वसूल करें, पर सख्ती के साथ मास्क पहनने की हिदायत करें। लिहाजा अवाम में इस बात को लेकर काफी गुस्सा नजर आ रहा है कि महज मास्क ना पहनने की वजह बताकर सिर्फ जुर्माना वसूल किया जा रहा है, ना कि मास्क की तकसीम सेहत महकमा को या फिर कारपोरेशन की जानिब से की जा रही है। हासिल इत्तला के मुताबिक सिर्फ एक ही दिन में एक हज़ार के करीब लोगों पर कार्रवाई की गई है और एक लाख के करीब जुर्माना वसूल भी किया गया। एक मई से 25 सितंबर तक कारपोरेशन की जानिब से साढ़े तीन हजार से भी ज्यादा अफरादों पर कार्रवाई की गई और चार लाख के करीब जुर्माना वसूल भी किया गया। अब तो सड़क पर थूकने वालों पर भी कार्रवाई करने का फरमान जारी हुआ है। पर सवाल यह उठता है कि सड़क पर थूकने वालों पर कार्रवाई कैसे की जाएगी या फिर फलाना शख्स ने ही थूका, इसकी तस्दीक कैसे की जाएगी। वाज़ेह रहे कि बेलगाम शहर में गुटखा खाकर थूकने वालों की तादाद काफ़ी है और अब तो मास्क पहनने से वो गुटखा खा भी रहा है या नहीं पता नहीं चलता। लिहाजा सड़क पर थूकने वालों पर कार्रवाई कैसे होगी, यह भी एक मुश्किल मामला है। जो भी हो, मास्क ना पहनने वालों पर कार्रवाई जरूरी है, पर सिर्फ जुर्माना लगाना इसके पीछे मकसद ना हो, बल्कि जिस आलमी वबा से भारत जूझ रहा है, बेलगाम शहर जूझ रहा है, इसकी संजीदगी को समझते हुए मास्क भी इसे मुहैया करे, वरना सड़क के हर मोड़ पर खड़े होना हुकूमत की खाली तिजोरी को भरना यही मकसद समझा जाएगा। अब तो म्युनिसिपालिटी ने मास्क ना पहनने वालों को कैमरे के जरिए नंबर हासिल कर घर तक जुर्माने की नोटिस भेजने का फैसला कमिश्नर के जगदीश ने लिया है। पर क्या यह इकदाम महज जुर्माने की मद्देनजर ही लिया गया है, ऐसा अवाम में सवाल पूछा जा रहा है। मोदी हुकूमत की गलत पॉलिसियों के मद्देनजर भीम आर्मी बेलगाम शाख की जानिब से बेलगाम डीसी को मुतालबा पेश किया गया, जिसमें मोदी हुकूमत ने देश के मुख्तलिफ महकमाओं का निजीकरण करने की मजम्मत की गई। साथ ही उन्होंने पिछड़ी जातियों के आरक्षण का वक्त पर मुहैया करने की भी मांग की। जब से मोदी हुकूमत इख्तिदार पजीर हुई है, देश को मुख्तलिफ मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। देश के वजीर आजम कहते कुछ है और करते कुछ है। देश नहीं झुकने दूंगा, देश नहीं बिकने दूंगा का नारा लगाने वाले प्रधानमंत्री तमाम सरकारी महकमों का निजीकरण कर रहे हैं, जिससे देश में और भी गरीबी बेकारी बढ़ेगी, जिससे खासकर अकलियतों और पिछड़ी जातियों को ज्यादा मुतासिर होना पड़ेगा। लिहाजा फौरन निजीकरण को रोका जाए। हाल ही में किसान मुखालिफ बिल को पास किया गया, जिससे किसानों की मुश्किलें और भी बढ़ सकती है। इस बिल की वजह से किसान बर्बाद हो जाएंगे, लिहाजा इस बिल को फौरन वापस लिया जाए। मजहबी तशद्दुद और नफरत का खेल भी मोदी हुकूमत की जानिब से खेला जा रहा है, जिस पर रोक लगा दी जाए। भीम आर्मी की जानिब से इस वक्त सुनील कोटबागी, यशवंत बोर, मतीन कुमार, मुनव्वर हुसैन, इमरान पीरजादे और दिगर मेंबरान भी मौजूद। बेलगाम शहर के करीब मच्छे गांव में दो खातून महिलाओं का कत्ल, गांव में खौफ का माहौल। बेलगाम शहर के करीब मच्छे गांव के ब्रह्मदेव मंदिर के करीब तकरीबन साढ़े चार बजे तेज हथियारों से वार कर दो महिलाओं का कत्ल किया गया। दोनों औरतें वागौड़े गांव की है। हासिल इत्तला के मुताबिक राजश्री रवि बन्नूर उम्र इक्कीस और रोहिणी गंगापा हुलमनी उम्र इक्कीस साढ़े चार बजे पैदल ब्रह्मदेव मंदिर के करीब से जा रही थी। इतने में दो नौजवान मोटरसाइकिल पर सवार तेज रफ्तारी से आए और मिर्च की पाउडर को दोनों की आंखों में फेंका। तेज रफ्तारी से धारदार हथियार से इनके जिस्म पर वार किया, जिसमें दोनों की मौत हो गई। गांव में अचानक डबल मर्डर से सनसनी फैली हुई है। ग्रामीण पुलिस थाने में मुकदमा दर्ज किया हुआ है। पुलिस कातिलों की तलाश कर रही है। खानापुर तालुका नंदगढ़ नगरहड़ी की सड़क पर चीते के दीदार से करीबी गांव में खौफ का माहौल देखा गया यह वीडियो बरोज़ मंगल लिया गया है। अब आवाम की जानिब से इस चीते का जल्द बंदोबस्त कर इंसानी जानों की हिफाजत करने की मांग की जा रही है। खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा, देखते रहिए ITTEHAD NEWS। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।